हेलो फ्रेंड्स, हमारे न्यू ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे हेल्दी एंड टेस्टी बहुत ही यूनिक तरीके से Mango ice cream। जल्दी बना लीजिए वरना गर्मी ख़त्म होने वाली है और Mango का सीज़न भी ख़त्म होने वाला है, फिर आप बना नहीं पाएंगे, इसलिए बहुत ही फटाफट बना लीजिए। चलिए बनाते हैं। देखिए हमारी Ice cream कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई है, बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। इसको बनाना बहुत ही आसान भी है। 10 मिनट में आप Ice cream बना सकते हैं, Mango ice cream. चलिए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पे हमने 1 Mango लिया है और इसके पल्प को हम कट करके निकाल लेंगे। पल्प को निकालने का भी ये ट्रिक है, आप ऐसे बीच से कट करके और चाकू से ऐसे कट करके इसे छोटे-छोटे पीसेस में भी आप कट कर सकते हैं, लेकिन हम रफली चॉप कर रहे हैं। और इसको हम ऊपर करेंगे और इसके पल्प निकल आएंगे। बहुत ही आसानी से ये निकल आते हैं आराम से। ऐसे ही हमें सारे पल्प को निकाल लेना है। अब इस ये देखिए अब हमारा पूरा पल्प निकल आया है। अब इसको हम मिक्सी में ग्राइंड करेंगे। बिना पानी डाले ही हमें ग्राइंड करना है अच्छे से। ये देखिए ग्राइंड हो चुका है। एक बाउल लेंगे, बाउल में हम पल्प को निकाल लेंगे। Mango पल्प में न चीनी डालनी है और ना ही पानी या दूध, कुछ भी नहीं डालना है, केवल ऐसे ही हमें ग्राइंड करना है। अब हम हाफ लीटर दूध लेंगे और इसको हम अच्छे से 2 से 3 बॉईल कर लेंगे। कंटिन्यू चलाते हुए बॉईल करना है हमें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं नए अपडेट पाने के लिए। और इसका जो साइड में जो लग जाता है वो हमें छुटाते हुए हटाते हुए चलाते रहना है, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए हमें आसानी से इसको निकालते हुए चलाते रहना है। परफेक्ट, ऐसे ही हमें चलाते रहना है। चलिए एक बाउल लेते हैं, इसमें हम 2 चम्मच कॉर्न स्टार्च डालेंगे या आप इसमें कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर सकते हैं, और 2 चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। इन दोनों को हम आपस में मिक्स करेंगे। इन दोनों को डालने से दूध, कॉर्न स्टार्च से दूध गाढ़ा होता है और मिल्क पाउडर से थोड़ा सा मावे का टेस्ट आ जाता है, इसलिए इनको दूध में हम मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम नॉर्मल दूध लेंगे और नॉर्मल दूध से इसको हम हल्का सा एक पेस्ट टाइप का बना लेंगे।
इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए, ऐसे हमें मिक्स करना है। पूरा अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि आप ऐसे अगर दूध में ऐड करेंगे तो दूध में लम्स पड़ जाएंगे, इसलिए हमें ऐसे एक पेस्ट टाइप का बना के ही ऐड करना है। चलिए देख, दूध में अब हम इसको ऐड करते हैं। थोड़ा थोड़ा डालकर ही ऐड करना है, चलाते हुए, कंटिन्यू चलाते हुए ऐड करना है। और बाउल में जब कम बचे तो इसको हम बाउल को हिला कर डालेंगे, क्योंकि कॉर्न स्टार्च नीचे बैठ जाता है। अब दूध को हम कंटिन्यू चलाते हुए इसको गाढ़ा करेंगे। जब तक गाढ़ा नहीं हो जाता है तब तक हमें इसको चलाते हुए बॉईल करना है, क्योंकि अब दूध जल्दी गाढ़ा हो जाएगा, क्योंकि इसमें कॉर्न स्टार्च पड़ा हुआ है, इसलिए आसानी से ये गाढ़ा हो जाएगा। दो तीन बाउल आने तक गाढ़ा हो जाएगा। अब देखिए गाढ़ा होने लगा। अब इस समय पे हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। चीनी यहाँ पे हमने आधा कप डाली है, आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब इसको हम चीनी को मेल्ट कर लेंगे चलाते हुए, और मीडियम फ्लेम में ही हमें इसको बनाना है। अब ये देखिए हमारा दूध गाढ़ा हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए कि अगर कंछिल में हो तो इसको फिंगर से चलाएं तो इसमें लाइन सी बन जाए। अब इसको ठंडा कर लेंगे। ये देखिए हमारा मिल्क ठंडा हो चुका है। अब इसका साइड में जो लगा हुआ है पार्ट वो निकाल लेंगे आसानी से, पूरा आराम से निकल आएगा, क्योंकि इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसको हम Mango में ऐड करेंगे। पूरा दूध आराम से पूरा निकाल के हमें ऐड कर लेना है। अगर हमारी मेहनत आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं अपडेट पाने के लिए, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब इसको हम इस स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे अच्छे से, पूरा मिक्स कर लेना है। अगर आप ऐसे नहीं मिक्स कर पाते हैं तो मिक्सी जार में डालकर आप इसको ग्राइंड भी कर सकते हैं, तब आसानी से मिक्स हो जाता है। लमसम हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसको हम और थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसको एक जार में हम डालेंगे। ऐड करने के बाद में हाई उस पर हम मिक्सी चलाएंगे, जिससे कि उसमें हल्के से बबल्स आ जाएंगे और फूल जाएगी, जिससे कि Ice cream बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। ये देखिए हमने इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है, इसमें दिख रहे हैं साइड साइड से बबल्स। अब एक कंटेनर लेंगे और इसमें हम Mango ice cream को ऐड करेंगे।
इसको एक या एक या दो घंटे के लिए आप फ्रीज़र में रख के फिर से इसको आप ग्राइंड कर सकते हैं हाई उस पर, ताकि आपकी Ice cream बहुत ही और सॉफ्ट बनती है। अब इसको हल्का सा टैप करेंगे। अब इसमें हम एयर टाइट ढक्कन बंद करेंगे। आप चाहें तो कोई टिफ़िन भी ले सकते हैं। अब एक फ्रीज़र में हम इसको जमाने के लिए रख देंगे। इसको एक दो घंटे बाद फिर से हाई फ्लेम पे मिक्सी जार से चलाकर बना सकते हैं और सात घंटे के लिए फिर हम इसको जमाएँगे। ये देखिए हमारी Ice cream जम चुकी है। अब इसको हम बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के लिए बहुत ही आसान तरीका है, या तो आप इसको हैंड से ऐसे गरम कर लीजिए तो निकल आएगा, वरना आप इसको पानी में थोड़ी देर के लिए एक या दो सेकंड के लिए पानी में रख दीजिए तो आसानी से निकल आएगा। ऐसे टैप नीचे को करिए फिर निकल आएगा। ये देखिए आसानी से निकल आया है। अब इसको हम कट करके दिखाते हैं आपको कितनी अच्छी हमारी सॉफ्ट Ice cream बनकर रेडी हुई। आपको दिख रहा होगा हमने एक ही हाथ से कितने अच्छे से कट करके आपको दिखाया है। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी Ice cream हमारी बनकर रेडी हुई है। ये खाने के लिए रेडी है। अब इसमें हम कुछ कट्स पिस्ता डालेंगे। आप इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या Mango पल्प के पीसेस भी डाल सकते हैं, जो आप चाहें उससे इसको डेकोरेट कर सकते हैं। हमारी Ice cream बनकर रेडी हो चुकी है। ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। इसको हम एक प्लेट में लेंगे, दिखाते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी Ice cream बनकर रेडी हुई है। बिल्कुल सॉफ्ट क्रीमी Ice cream बनकर रेडी हुई है। अब इसको हम प्लेट में निकालेंगे और सर्व करेंगे। अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe. Thank you.